सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल पे विशेष रूप से।
Thank you.
तो सर मैं चाहूँगा कि आप सबसे पहले अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन दें।
मेरा नाम AMARDIP SARKEY है, मैं देवपाड़ा निवासी हूँ। तो सर्वप्रथम अजीत भाई को बहुत बहुत धन्यवाद जो आज आए और एजुकेशन विषय लेके बात करने के लिए है और विशेष करके जो पेंटिंग आर्ट का विषय लेके जो आप आए हैं, इसके मैं तहे दिल से स्वागत करता हूँ।
तो सर अ, मैं कहना चाहूँगा कि आप जैसे कि आर्ट्स यानी ड्राइंग को लेकर कुछ महत्व को बताइए, क्योंकि हमारे व्यूअर्स को या फिर आने वाले जो भी जनरेशन हो इसको प्रत्यक्ष रूप से बढ़ावा दे।
देखिए, एक्चुअली पेंटिंग जो होता है और आर्ट्स जो है, ये एक बच्चा लोग का जो चंचलपन होता है ना, जैसे कि बहुत बच्चा लोग है तीन से चार घंटा एक जगह में स्थायी रूप से बैठने नहीं सकता है।
जी। हाँ जी।
और आज के डेट में क्या है, दो घंटा बैठना भी बहुत मुश्किल है बच्चा लोग को। तो ये एक पेंटिंग एक माध्यम है जो चार से पाँच घंटा, छः घंटा, आठ घंटा भी आराम से बैठ सकता है, एकदम शांत रूप से, हाँ, पेंटिंग करके, हाँ, और माइंड डेवलप होता है। और उसको इससे फ़ायदा क्या होता है कि वो जब एग्ज़ाम में दो तीन घंटा, चार घंटा मैथमेटिक्स या पढ़ाई करने के लिए जो दो तीन घंटा सुबह शाम जो बैठना पड़ता है, वो उसके लिए उसको बहुत अच्छा बेनिफिट होगा।
अ, जी।
एजुकेशन माने पेंटिंग का एक करियर होता है, पेंटिंग का कॉलेज होता है, पेंटिंग से करियर बनता है।
जी। तो मतलब कब से शुरू किए थे आपने आर्ट्स को लेकर? मैं एक अ, कब से आपके मन में जागा ये चीज़?
एक्चुअली मैं क्लास वन में पढ़ रहा था, उस समय हम लोग का इधर प्राइमरी स्कूल में भी ड्राइंग कंपटीशन सब होता था, तो ड्राइंग कंपटीशन बहुत अच्छा लगता था, तो हम भी कुछ कुछ बना लेते थे।
जी।
हाँ, उस समय तो ऐसा कुछ ड्राइंग होता है ये सब हम लोग को नॉलेज भी नहीं था।
जी।
तो आस्ते आस्ते जब क्लास थ्री फोर जाने लगे तो देखा कि बानाहाट में एक सर है जो जिनका नाम बबलू महाली सर है, वो हमको पहली बार ड्राइंग के लिए उत्साह मैंने भी किया और हमारे जो बड़ा भैया है उन्होंने वहाँ पर हमको ड्राइंग के लिए दाखिला कर दिया।
जी। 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 जी।
तो वहाँ पर सीखते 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 एक इच्छा भी हुआ।
तो आपसे और एक सवाल करते हैं कि आपके हिसाब से एजुकेशन सेक्टर में, वो चाहे शुरुआती नर्सरी से हो या फिर प्राइमरी स्तर से हाई लेवल तक, हाई स्कूल तक, तो इसमें आर्ट्स को यानी ड्राइंग को कितना महत्व देना चाहिए और यह कितना ज़रूरत होगा?
जी, प्राइमरी सेक्शन में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
बच्चा लोग का जो नर्सरी लेवल से क्लास फाइव तक को अगर पेंटिंग प्राइवेट भी होता है, जैसे कि हम लोग ने जो डुअर्स फाइन आर्ट एकेडमी मेरा स्कूल का नाम था, तो हम लोग कभी यहाँ क्लब में बहुत साल चलाया, उसके बाद में क्लब छोड़ने के बाद में हम लोग का यहाँ एक सरकारी स्कूल है, उस स्कूल में संडे में एक घंटा के लिए रूम लेता था, वहाँ पर हम लोग सिखाते थे।
जी। जी।
जैसे कि हम लोग का रीडिंग में ए बी सी डी होता है, आकार हर्षिकार होता है, है ना, उसी तरह पेंटिंग का भी होता है।
जी।
लाइन से लेके शुरू करके आस्ते आस्ते फल फ्रूट एनिमल्स एनिमल बर्ड्स और बहुत तरीका का एक सब्जेक्ट है प्राइमरी सेक्शन से।
जैसे हम लोगों ने सुना कि आप किसी पद पे भी नियुक्त थे इस आर्ट के अंतर्गत, तो कौन से पद पे हैं आप?
हम्म, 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 हम्म। मेरा वो cochbihar kalakriti एंड ऑर्गेनाइजेशन जो है वहाँ का आ, सात साल से मैं vice president में हूँ।
vice president पे हैं आप, तो बहुत सारी चीज़ों का आपने अनुभव भी कर लिया है अभी तक में।
जी जी, मैं आसाम बंगाल में बहुत स्कूल में गया एज ए एग्जामिनर हिसाब से, बहुत स्कूल में भी गया।
जी जी, अच्छा अच्छा। हम्म। अगर आप सामाजिक तौर से कहा जाए तो आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
अभी कॉन्शियस गार्जियन बहुत कॉन्शियस है, बहुत ही कॉन्शियस है गार्जियन है, लेकिन क्या है अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रहा है।
जी। जी।
हाँ, क्योंकि एक जैसे कि डांस हो, आर्ट्स हो, सिंगिंग हो, म्यूजिक हो, कराटे, कुछ भी, हाँ, एक्स्ट्रा करिकुलम है, इस चीज़ में बच्चा लोग का अगर हम लोग पार्टिसिपेट कराते हैं, उसका जो एक एक शौक़ होता है ना, किसी का फुटबॉल खेलने का शौक़ होता है, किसी को क्रिकेट खेलने का, किसी को पेंटिंग में, किसी को सिंगिंग में, किसी को म्यूजिक में, एक शौक़ जो है, हाँ, उनका ऊपर में डाल देना है।
आपका विशेष रूप से धन्यवाद हमारे चैनल पे आ, कुछ समय अपना देने के लिए।
अजीत भाई का जो चैनल है बहुत अच्छा, आपने, मैं देखता भी हूँ, आप काफ़ी इंटरेस्टेड भी रहते हैं कभी म्यूजिक में भी, हाँ, और ये सब आपका जो हौसला है ये आगे बढ़ाते रहिए, क्योंकि आपका जैसा लड़का लोग हम लोग को समाज में बहुत ज़रूरी है।
जी।
अब जैसे कि जीने के लिए पानी ज़रूरी है, हाँ, उसी तरह आप लोग का भी इस जो डुअर्स में आप लोग का इम्पोर्टेंट हंड्रेड परसेंट बहुत ही ज़रूरी है। तो इसीलिए आपको मैं बोलना चाहता हूँ, आप ये जो कर रहे हैं ये आप बेहतरीन हिसाब से कीजिए, और बीच में अगर कुछ सपोर्ट वपोर्ट चाहिए तो हम लोग आपके लिए है ये है, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आगे बढ़िए।
जी।
और पूरा दर्शकबिन को भी मैं बोलना चाहता हूँ कि हमारे जो अजीत भाई को उत्साह करें और अजीत भाई का जो चैनल है इसको सब्सक्राइब कीजिए, आगे बढ़ाइए। इतना ही बोल के मैं सभी को धन्यवाद देना चाहता हूँ, अजीत भाई को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ।
तो आपको भी विशेष रूप से धन्यवाद सर।
नमस्कार, thank you. <laughs>